Subscribe कीजिए wake up and shine channel को और बेल आइकन को दबाइए। यहां आपको मिलेंगी ढेर सारी मोटिवेशनल कहानियां, इंस्पायरिंग इंटरव्यूज और बहुत सारा positive content. Stay positive, keep shining.
नमस्कार, wake up and shine पर Vijay Vikram Singh के साथ हैं आप एक बार फिर से। एक बार एक आदमी होता है, बहुत ज़माने से एक कंपनी में काम कर रहा होता है और उसके अंडर में एक छोटा लड़का अठारह उन्नीस बीस साल का वो ट्रेनिंग कर रहा होता है। तो गुरु शिष्य आप समझ लीजिए, मेंटर एंड स्टूडेंट, वो रिलेशनशिप होता है। वो शख्स जो बुज़ुर्ग शख्स होता है वो उस जवान लड़के को उस काम से जुड़ी हुई हर चीज़ सिखाता है, उसे परिपक्व बनाता है और कोशिश करता है कि उसकी हैसियत भी, उस नए लड़के की हैसियत भी उसी तरह हो जाए जो उस बुज़ुर्ग इंसान की थी। कुछ सालों बाद एक समय आता है जब वो बुज़ुर्ग शख्स जो हैं वो नौकरी छोड़ देते हैं और उनकी जगह ये नया लड़का उनका उनकी ज़िम्मेदारी संभालने लगता है। ज़िम्मेदारी संभालते संभालते कुछ साल संभालने के बाद लड़के को एहसास होता है कि वो आगे नहीं बढ़ पा रहा है, वो वहीं अटका हुआ है जहां उसने शुरुआत की थी, उससे थोड़ा ही आगे बढ़ पाया है। बहुत ज़्यादा न तनख्वाह में वृद्धि हुई है, न रुतबे न ओहदे में वृद्धि हुई। तो वो अपने गुरु उस बुज़ुर्ग शख्स के पास जाता है और उससे कहता है कि साहब ऐसा समस्या है, अब मैं बहुत मेहनत करता हूँ, सबसे बहुत ज़्यादा काम करता हूँ, लेकिन आगे नहीं बढ़ पा रहा हूँ, तो मुझे क्या करना चाहिए? तो बुज़ुर्ग शख्स कहते हैं कि एक काम करो, किसी भी तरह एक दिन फैक्ट्री मत जाओ। उस लड़के को कुछ समझ में तो नहीं आता, लेकिन वो अपने गुरु की बात नहीं टालता और एक दिन वाकई फैक्ट्री नहीं जाता है। और अगले दिन जब फैक्ट्री जाता है तो उसका बॉस उसे बताता है कि भाई तुम्हारे ना आने से बड़ी दिक्कत हो गई, देखो कोशिश करना कि अब छुट्टी मत लेना। वो लड़का फिर गुरु के पास जाता है, गुरु से सारी बात कहता है। गुरु कहता है अब एक डेढ़ महीने बाद फिर ये काम कर देना। एक डेढ़ महीने बाद फिर वो लड़का एक दिन बिना बताए कारखाने नहीं जाता, फैक्ट्री नहीं जाता है। फिर जिस दिन वो फैक्ट्री जाता है उस दिन फिर से उसका बॉस ये कहता है कुछ भी हो जाए अब तुम छुट्टी मत लेना और आज से तुम्हारी तनख्वाह डबल करी जा रही है और तुम्हें ये ओहदा बढ़ा के दिया जा रहा है। उस लड़के की खुशी का ठिकाना नहीं रहता। वो जाता है अपने गुरु के पास और गुरु से कहता है कि आपने ऐसे कैसे समझ लिया कि मुझे ये करना चाहिए? तो उसने कहा कि गुरु ने कहा देखो घर में जो बल्ब लगा होता है, जिस दिन लगता है उसकी अहमियत बहुत होती है, कुछ समय बाद उसकी अहमियत ख़त्म हो जाती है। जब तक कि वो बल्ब काम करना बंद न कर दे या किसी दिन वो बंद ना हो जाए, तब तक उसकी अहमियत लोगों को पता नहीं चलती। मैंने तुम्हारे साथ यही किया।
जब क्योंकि तुम उस पूरे प्रोसेस का इतना ऐसा हिस्सा बन गए थे कि लोगों ने नोटिस करना ही बंद कर दिया था, तो नोटिस कराने के लिए तुम्हारी एब्सेंस बहुत ज़रूरी थी। याद रखिए, आप भी अपने काम में कहीं Blind Spot ना बन जाए। एडवर्टाइजिंग में एक टर्म होता है Blind Spot. उसका एक बड़ा सिंपल सा फंडा है कि अगर कोई एक दीवार पर मैं एक पोस्टर लगा देता हूँ तो और आप रोज़ उस दीवार के सामने से गुजरते हैं तो पहले दिन आप उसको ज़रूर नोटिस करेंगे, पर सात दस सात या दस दिन बाद आप उसे नोटिस करना बंद कर देंगे, वो आपके लिए Blind Spot हो जाएगा। तो आप भी Blind Spot ना बने अपने काम में या जो भी कर रहे हैं आप, कोशिश करें कि आपकी अहमियत लोग समझें, उसको एक्नॉलेज करें। और उसके लिए ज़रूरी नहीं कि आप छुट्टी ले लें और एहसास दिलाएं। समय समय पर कुछ ना कुछ ऐसा करते रहें जहाँ लोगों को एहसास हो कि हाँ, आपकी अहमियत क्या है। अपने को कमतर ना आंकिए, कम करके मत आंकिए कभी भी, और अपनी अहमियत समय समय पर अपने काम में लोगों को जताते रहिए। आगे बढ़ने का ये बड़ा सीधा और सरल मंत्र है। Wake up and shine पर Vijay Vikram Singh के साथ हैं आप। ये बात अच्छी लगी हो तो दोस्तों के साथ शेयर करिए, wake up and shine को लाइक और सब्सक्राइब करिए, और मुझसे आप इंस्टाग्राम और फेसबुक पर जुड़ सकते हैं। इंस्टाग्राम पर विजय विक्रम सेवेंटी सेवन, फेसबुक पर Vijay Vikram Singh. Wake up and shine पर Vijay Vikram Singh के साथ हैं आप। नमस्कार।
सब्सक्राइब कीजिए wake up and shine channel को और बेल आइकन को दबाइए। यहां आपको मिलेंगी ढेर सारी मोटिवेशनल कहानियां, इंस्पायरिंग इंटरव्यूज और बहुत सारा positive content. Stay positive, keep shining.